हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam ten channel से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के नृत्य के बारे में, ठीक है। इसके पिछले वाले पार्ट में दोस्तों हम लोग पूरे के पूरे भारत के नृत्य को कवर किए थे, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं भारत में जो है दो टाइप के नृत्य होते हैं, लोक नृत्य और शास्त्रीय नृत्य। दोनों ही नृत्य को हम लोग जो है बिल्कुल डिटेल में पढ़े थे। एक तरह से हम लोग कह सकते हैं, मैं कुछ नृत्यों के नाम भी बताते चलता हूँ आप लोग को। भरतनाट्यम, उसके साथ साथ कथक, ठीक है, कुचिपुड़ी, उड़ीसी, पंडवानी, बिहू नृत्य, मणिपुरी नृत्य, छाऊ नृत्य, यक्षगान नृत्य, ठीक है। इन सारे नृत्यों को हम लोग जो है कवर कर चुके थे, लेकिन हम लोग जो स्पेशली उत्तर प्रदेश के नृत्य जो होते हैं उनको हम लोग ने छोड़ दिया था। तो आज हम लोग बिल्कुल डिटेल में उत्तर प्रदेश के नृत्य के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। हाँ तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, कजरी नृत्य कहाँ का नृत्य है, ठीक है। आज का सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, कजरी नृत्य जो है यह कहाँ का नृत्य है। तो दोस्तों कजरी नृत्य जो है यह उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर का है। एक चीज़ मैंने आप लोग को बताया कि हम लोग आज किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, उत्तर प्रदेश के नृत्य के बारे में, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे हैं कजरी नृत्य की, और यह हमारे उत्तर प्रदेश का बहुत ही फेमस नृत्य है, और यह स्पेशली होता कहाँ है, तो मिर्जापुर में होता है, ठीक है। कजरी जो है दोस्तों, बात करते हैं कजरी की, यह माँ विंध्यवासिनी के मंदिर में जो है, माँ विंध्यवासिनी का नाम आप लोग सुने होंगे, ठीक है, बहुत ही फेमस मंदिर है जो है माँ विंध्यवासिनी मंदिर जो है यह मिर्ज़ापुर में पड़ता है। और सावन के जो है टाइम में जो है यह बहुत ही बड़े लेवल पर किया जाता है। कजरी नृत्य का आयोजन जो है यह सावन में बहुत ही बड़े लेवल पर किया जाता है, ठीक है। और दोस्तों मैं इसके साथ साथ एक चीज़ और बताना चाहूँगा आप लोग को कि जो कजरी नृत्य है ना, यह हमारे उत्तर प्रदेश का बहुत ही फेमस नृत्य है। और जो आप लोग नाम सुनेंगे अमीर खुसरो का, ठीक है, अमीर खुसरो का नाम सुने होंगे, जिसको कहा जाता है कि अमीर खुसरो जो रहता है लगभग सात सुल्तानों का काल देखा रहता है। किसका? लगभग सात सुल्तानों का काल देखा रहता है। कौन? अमीर खुसरो। एग्जाम में आता है यह क्वेश्चन कि ऐसा कौन सुल्तान है जिसने जो है सात सुल्तानों का काल देखा है, तो अमीर खुसरो ने जो है सात सुल्तानों का काल देखा है, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों आप लोग नाम सुनेंगे बहादुर शाह जफर, ठीक है, बहादुर शाह जफर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय में रहते थे बहादुर शाह जफर जो है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र का भी नाम सुने होंगे आप लोग, ये हिंदी के बहुत बड़े गद्यकार थे। यह तीनों लोग जो हैं, यह तीनों लोग जो है कजरी को सपोर्ट करते थे। जो कजरी नृत्य है इस नृत्य को सपोर्ट करते थे। कौन कौन? अमीर खुसरो, बहादुर शाह जफर और भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगर कोई पूछता है आपसे कि जो यह कजरी नृत्य है या उत्तर प्रदेश का सब लोग कहते हैं बहुत फेमस है, मतलब कौन जानता कौन इसके बारे में, तो दोस्तों आप लोग उनको बता सकते हो कि अमीर खुसरो, बहादुर शाह जफर, भारतेंदु हरिश्चंद्र जैसे लोग भी जो है कजरी को जो है बहुत ही सपोर्ट करते थे, बहुत ही अच्छा नृत्य मानते थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ख्याल नृत्य। ख्याल नृत्य कब और कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों जो ख्याल नृत्य होता है यह बुंदेलखंड में किया जाता है। कहाँ पे? बुंदेलखंड में किया जाता है। और कहाँ पर किया जाता है? कहाँ पर? तो बुंदेलखंड में। और कब किया जाता है? तो पुत्र जन्मोत्सव पे। जब जो है पुत्र का जन्म होता है तो उस टाइम पे जो है कौन सा नृत्य किया जाता है बुंदेलखंड में? ख्याल नृत्य, ठीक है। बात करते हैं ख्याल नृत्य की। रंगीन कागज तथा बांसों की सहायता से मंदिर बनाकर फिर उसे सिर पर रखकर यह नृत्य किया जाता है। क्या किया जाता है? जो है एक रंगीन कागज लेते हैं और एक बांसों की सहायता से मंदिर बनाते हैं। क्या बनाते हैं ये लोग? मंदिर बनाते हैं, ठीक है। मंदिर बनाते हैं और मंदिर बना के उसे जो है अपने सिर पर रखते हैं और सर पे रख के फिर जो है नृत्य करते हैं, ठीक है। उसे क्या कहते हैं? ख्याल नृत्य। और यह स्पेशली कब होता है? तो पुत्र जन्मोत्सव पर, ठीक है। और कहाँ पे होता है? तो बुंदेलखंड में होता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, रास नृत्य किस दौरान किया जाता है? तो यह भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। रास नृत्य जो है दोस्तों यह ब्रज में रासलीला के दौरान किया जाता है। कब किया जाता है? ब्रज में रासलीला के दौरान किया जाता है, ठीक है। और दोस्तों रास नृत्य को रासक दंड नृत्य भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रासक दंड नृत्य। दोस्तों रासक दंड नृत्य भी इसी क्षेत्र का एक आकर्षक नृत्य है, ठीक है। रास नृत्य के क्षेत्र में ही रासक दंड नृत्य भी होता है, यह भी वहाँ का एक आकर्षक नृत्य है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, झूला नृत्य। झूला नृत्य किस माह में किया जाता है? ठीक है, तो झूला नृत्य सबको पता है, अभी नागपंचमी आने वाला है, ठीक है। और श्रावण के महीने में जो है झूला नृत्य किया जाता है, श्रावण मास में, ठीक है। तो झूला नृत्य की बात करते हैं दोस्तों, यह भी जो है ब्रज क्षेत्र का नृत्य है। कहाँ का? ब्रज क्षेत्र का नृत्य है। यह श्रावण मास में किया जाता है नागपंचमी के टाइम पे। तो नागपंचमी अभी आने वाला है बहुत ही जल्द, ठीक है। नागपंचमी के टाइम पर यह किया जाता है और रक्षाबंधन के टाइम, जन्माष्टमी के टाइम पर मनाया जाता है इसके साथ साथ, ठीक है। तो नागपंचमी, रक्षाबंधन यह सब लगातार कंटिन्यू एक के बाद एक आते जाएँगे, ठीक है। नागपंचमी, रक्षाबंधन, उसके बाद जन्माष्टमी, यह इन सभी टाइम पे जो है झूला नृत्य किया जाता है, ठीक है। और इस नृत्य को इस क्षेत्र के मंदिरों में बड़े उल्लास के साथ किया जाता है। जो मंदिर होते हैं गाँवों में और या फिर गाँवों में जो डी होते हैं, ठीक है, वहाँ पे जो है बड़े-बड़े पीपल के पेड़ों पे जो है झूला डाला जाता है और झूला नृत्य किया जाता है, ठीक है। लोग झूले पे झूलते रहते हैं और उसी पे नृत्य करते रहते हैं, मनोरंजन करते रहते हैं, ठीक है। इसी को क्या कहा जाता है? झूला नृत्य कहा जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मयूर नृत्य कहाँ का नृत्य है? ठीक है, तो दोस्तों मयूर नृत्य भी जो है यह भी ब्रज क्षेत्र का ही है। ठीक है, मयूर नृत्य कहाँ का है? ब्रज क्षेत्र का है, उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र का है। ठीक है, और इसमें नर्तक मोर के पंख से बने विशेष वस्त्र धारण करते हैं। जो नर्तक बोले तो जो डांस करने के लिए आते हैं ना, वो लोग जो है मोर के पंख से बने एक विशेष वस्त्र रहता है, एक अलग टाइप का जो है वो कपड़ा रहता है उन लोग का, जो कि किससे बना होता है? मोर के पंखों से बना होता है, और उसे पहनकर ये लोग डांस करते हैं। ठीक है, और किसकी तरह डांस करते हैं? तो मोर के जैसे डांस करते हैं, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? मयूर नृत्य कहा जाता है। ठीक है, यह उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र का है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, किस नृत्य में कलाकारों के बीच काठ का सजा घोड़ा होता है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया है। ठीक है, ऐसा कौन सा नृत्य होता है जिसमें कलाकारों के बीच काठ का सजा घोड़ा होता है? तो दोस्तों धोबिया नृत्य जो होता है इसमें जो है कलाकारों के बीच काठ का सजा घोड़ा होता है। आइए बात करते हैं धोबिया नृत्य के बारे में, थोड़ा डिटेल में जानते हैं। दोस्तों यह भी जो है कहाँ पे होता है? यह पूर्वांचल में होता है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल क्षेत्र में होता है यह नृत्य, धोबिया नृत्य। ठीक है, यह नृत्य धोबी समुदाय के द्वारा किया जाता है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा है? धोबिया नृत्य। तो किसके द्वारा किया जाता है? धोबी समुदाय के द्वारा किया जाता है। इसमें सर पर पगड़ी और कमर में फेंटा, पांवों में घुघरू होता है। ठीक है, क्या होता है? सर पे पगड़ी होता है, कमर में फेंटा होता है और पांवों में घुघरी बांधकर, घुघरू बांधकर जो है इस, इसे, इस डांस को, नृत्य को करते हैं। ठीक है, और इसके साथ साथ दोस्तों हाथों में क्या लिए रहते हैं? करताल लिए रहते हैं। ठीक है, और इनके जो ये लोग डांस करते हैं इनके बीच में जो है कांट का सजा घोड़ा होता है जो है, इसे कौन सा नृत्य कहते हैं? धोबिया नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है चरकुला नृत्य। ठीक है, चरकुला नृत्य कहाँ का नृत्य है दोस्तों? तो चरकुला बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, उत्तर प्रदेश का बहुत ही फेमस नृत्य है। ठीक है, चरकुला नृत्य अक्सर ही एग्जाम में पूछता रहता है। तो दोस्तों यह उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र का नृत्य है। चरकुला नृत्य कहाँ का है? उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र का नृत्य है। ठीक है, इस नृत्य में घड़ा, बैलगाड़ी और रथ के पहिए पर ढेर सारा घड़ा रखकर फिर उन्हें अपने सिर पर रखकर नृत्य किया जाता है। तो आप लोग समझ रहे होंगे इसका मतलब, जैसे ये आदमी है, देखिए ये एग्जाम ट्रेंड का हमारा लोगो है, ठीक है, और इसी के ऊपर मैं बताता हूँ, जैसे यह एक घड़ा है, ठीक है, और इसके ऊपर एक और घड़ा है, इसके ऊपर पहिया है, इसके ऊपर और पहिया है, ऐसे रख के और फिर ये डांस करता है। ठीक है, तो इसे क्या कहते हैं? चरकुला नृत्य।
नेक्स्ट देखते हैं, अगला है दोस्तों कठफोड़वा नृत्य कैसा नृत्य है? ठीक है, तो यह भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। कठफोड़वा नृत्य जो है यह कैसा नृत्य है? तो इसमें नर्तक अन्य नर्तकों के घेरे के अंदर कृत्रिम घोड़ी पर बैठकर नृत्य करता है। ठीक है, इसे क्या कहते हैं? कठफोड़वा नृत्य। और दोस्तों यह कहाँ का नृत्य है? तो उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल क्षेत्र का नृत्य है। ठीक है, कठफोड़वा नृत्य जो है यह पूर्वांचल में शादी के अवसर पर किया जाता है। कब किया जाता है? जब शादी वगैरह पड़ता है उस टाइम पे कौन सा डांस किया जाता है? कठफोड़वा नृत्य। इसमें एक नर्तक अन्य नर्तकों के घेरे के अंदर कृत्रिम घोड़ी पर बैठकर डांस करता है। ठीक है, मतलब असली का घोड़ा नहीं होता है, ठीक है, घोड़े जैसा ही होता है, कृत्रिम घोड़ी पर बैठकर डांस करता है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, रामनवमी के अवसर पर कौन सा नृत्य किया जाता है? तो दोस्तों रामनवमी के अवसर पर कौन सा नृत्य होता है? जोगिनी नृत्य। जोगिनी नृत्य जो है यह रामनवमी के अवसर पर किया जाता है। इसके अंतर्गत साधु या कोई अन्य पुरुष महिला का रूप धारण करके नृत्य करते हैं। जो है क्या बनते हैं, जो आदमी लोग, एक तरह से हम लोग सीधा सीधा यह कह सकते हैं कि जो आदमी होते हैं, पुरुष वर्ग के लोग जो है महिला का रूप धारण करते हैं और डांस करते हैं। इसे क्या कहा जाता है? जोगिनी नृत्य। ठीक है, स्पेशली कौन करता है? तो साधु लोग करते हैं। ठीक है, इसीलिए मैंने साधु का नाम लिया। जो है साधु या कोई अन्य पुरुष भी कर सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई साधु ही खाली करेगा, लेकिन करते साधु लोग हैं। ठीक है, जोगिनी नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, धीवर नृत्य किस जाति के लोगों द्वारा किया, आयोजित किया जाता है? ठीक है, धीवर नृत्य जो है यह किस जाति के लोगों द्वारा आयोजित किया जाता है? ठीक है, धीवर पे यहाँ पे बिंदी रहेगी। धीवर नृत्य जो है यह दोस्तों कहार जाति के लोगों द्वारा आयोजित किया जाता है। किसके द्वारा? तो कहार जाति के लोगों द्वारा आयोजित किया जाता है। यह सभी शुभ अवसरों पर विशेष करके कहार जाति के लोगों द्वारा आयोजित किया जाता है। जब भी कहारों में जो है कुछ भी खुशी का घड़ी आता है, खुशी का टाइम आता है, तो वह लोग कौन सा डांस करते हैं? धीवर नृत्य करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, सैरा नृत्य कहाँ का नृत्य है? दोस्तों सैरा या फिर सौरा, ठीक है, कभी-कभी एग्जाम में सौरा आता है, कभी-कभी सैरा भी आता है, दोनों एक ही बात है। ठीक है, सैरा कह लो या सौरा कह लो। तो सौरा नृत्य जो है यह कहाँ का नृत्य है? तो बुंदेलखंड का नृत्य। कहाँ का है? बुंदेलखंड का नृत्य है यह सौरा नृत्य। ठीक है, सौरा या सैरा नृत्य जो है यह बुंदेलखंड के किसान अपनी फसलों को काटते समय खुशी प्रकट करने के लिए करते हैं। जो बुंदेलखंड के किसान होते हैं जब वह अपनी फसलों को काटते हैं, ठीक है, तो खुश होते हैं और उस खुशी में जो है इस नृत्य को करते हैं। ठीक है, इसे क्या कहा जाता है? सैरा नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कर्मा नृत्य। दोस्तों बात करते हैं कर्मा नृत्य की, कि कर्मा नृत्य जो है किसके द्वारा किसके द्वारा आयोजित किया जाता है। तो दोस्तों कर्मा नृत्य जो है यह खखार आदिवासी समूह द्वारा आयोजित किया जाता है, ठीक है। कर्मा या फिर इसे कभी-कभी सीला नृत्य के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। किस नाम से? सीला नृत्य, इस नाम से भी इसको जानते हैं कर्मा नृत्य को जो है। और सीला नृत्य या कर्मा नृत्य की बात करें तो दोस्तों यह सोनभद्र और मिर्जापुर के खखार आदिवासी समूह द्वारा आयोजित किया जाता है। कहाँ के? सोनभद्र या फिर मिर्जापुर, ठीक है, दोनों ही जगह पे खखार आदिवासी जो है पाए जाते हैं। जो खखार आदिवासी होते हैं इनके समूह द्वारा यह नृत्य आयोजित किया जाता है। कौन सा नृत्य? कर्मा या फिर सीला नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसा कौन सा नृत्य है जिसको सात अलग-अलग मुद्रा में किया जाता है? तो दोस्तों पासी नृत्य, ठीक है, पासी नृत्य जो है यह सात अलग-अलग मुद्रा में किया जाता है। पासी जाति के लोगों द्वारा सात अलग-अलग मुद्राओं की एक गति और एक ही लय में युद्ध की भांति किया जाता है, ठीक है। तो इस नृत्य को क्या कहते हैं? पासी नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा नृत्य बाजों की धुन पर घोड़ों द्वारा करवाया जाता है? ठीक है, ऐसा कौन सा नृत्य है जो बाजों की धुन पर घोड़ों द्वारा करवाया, मतलब उसमें कोई इंसान भाग नहीं लेता है, वह घोड़े नृत्य करते हैं, ठीक है, और बाजों की धुन पर करते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं घोड़ा नृत्य, ठीक है। घोड़ा नृत्य जो है यह दोस्तों बुंदेलखंड में शादी के अवसर पर बाजों की धुन पर घोड़ों द्वारा करवाया जाता है, ठीक है। कहाँ पे? बुंदेलखंड में, ठीक है। बाजा बजता है, आदमी नहीं डांस करते हैं, घोड़े डांस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है धुरिया नृत्य कहाँ का नृत्य है? ठीक है, धुरिया नृत्य जो है यह कहाँ का नृत्य है? तो दोस्तों यह बुंदेलखंड का नृत्य है, धुरिया नृत्य। यह बुंदेलखंड के प्रजापति, प्रजापति बोले तो कुम्हार, ठीक है, कुम्हार जाति, प्रजापति या फिर कुम्हार जाति औरत का रूप धारण करके करते हैं, ठीक है। मतलब जो पुरुष वर्ग होते हैं वह औरत का रूप धारण करके जो नृत्य करते हैं बुंदेलखंड में, उसे क्या कहा जाता है? धुरिया नृत्य, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छोलिया नृत्य किस जाति के लोगों द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों जो छोलिया नृत्य होता है यह राजपूत जाति के लोगों द्वारा किया जाता है। कौन सी जाति के द्वारा? राजपूत जाति के द्वारा जो है किया जाता है, ठीक है। राजपूत जाति के लोगों के द्वारा शादी पर किया जाता है यह नृत्य, स्पेशली किस कब किया जाता है? शादी के मौके पर किया जाता है। और इस समय नर्तकों के हाथ में एक तलवार और दूसरे हाथ में ढाल होती है, ठीक है। एक हाथ में क्या लिए होते हैं? तलवार लिए होते हैं, और दूसरे हाथ में ढाल लिए होते हैं। कौन? तो राजपूत जाति के लोग, ठीक है। और नृत्य करते हैं, उस नृत्य को क्या कहते हैं? छोलिया नृत्य, ठीक है। और यह स्पेशली कब होता है? तो शादी के पर्पस पे, जब शादी उदी रहती है उस टाइम पे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, एक हाथ में रुमाल और दूसरे हाथ में शीशा लेकर कौन सा नृत्य किया जाता है? तो दोस्तों छपेली नृत्य का नाम आप लोग सुने होंगे, ठीक है। जो छपेली नृत्य होता है, इस नृत्य में एक हाथ में रुमाल और दूसरे हाथ में शीशा, शीशा बोले तो दर्पण या मिरर, ठीक है, मिरर लेकर किया जाता है। और इस नृत्य को क्या कहते हैं हम लोग? छपेली नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, नटवरी नृत्य कहाँ और किसके द्वारा किया जाता है? ठीक है, तो दोस्तों नटवरी नृत्य जो है यह पूर्वांचल क्षेत्र के अहीरों द्वारा किया जाता है। कहाँ पे? पूर्वांचल में होता है। और वहाँ पे किसके द्वारा किया जाता है? तो अहीरों द्वारा किया जाता है। यह नृत्य गीत व नक्कारे के सुरों पर किया जाता है। किस पर? गीत व नक्कारे के सुरों पर किया जाता है, ठीक है, नटवरी नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, देवी नृत्य कहाँ का नृत्य है? तो दोस्तों देवी नृत्य जो है यह बुंदेलखंड का नृत्य है और बहुत ही फेमस नृत्य है, यह भी एग्जाम में आया हुआ नृत्य है, ठीक है। देवी नृत्य कहाँ का नृत्य है? तो बुंदेलखंड का। बुंदेलखंड में यह नृत्य होता है देवी नृत्य। इसमें लोक नृत्य में एक नर्तक देवी के स्वरूप धारण कर अन्य नर्तकों के सामने खड़ा रहता है। क्या होता है? जो नर्तक रहता है यह देवी के स्वरूप धारण कर, मतलब एक तरह से हम लोग ये कह सकते हैं कि भगवान का, मतलब जैसे भी किसी भी देवी पार्वती, लक्ष्मी, ठीक है, इस टाइप से किसी भी देवी माँ का रूप धर के जो है एक डांसर जो है वो बीच में खड़ा रहता है स्टेज पे, और इसके आमने सामने जो अगल बगल ढेर सारे लोग नृत्य करते हैं। इस नृत्य को हम लोग क्या कहते हैं? देवी नृत्य। और यह होता कहाँ पे है? तो बुंदेलखंड में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, मयूर नृत्य को और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों मयूर नृत्य के बारे में हम लोग पीछे पढ़े हैं और यह काफ़ी फेमस नृत्य है, मोर वाला डांस वही हम लोग जो बात कर रहे थे। और इसे क्या कहते हैं और किस नाम से जानते हैं? तो राई नृत्य, ठीक है, राई नृत्य भी जो है इसी का नाम है, ठीक है। तो बात करते हैं राई नृत्य की, एक बार फिर से इसके बारे में जान लेते हैं। बुंदेलखंड का नृत्य है यह स्पेशली, और यह महिलाओं के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? महिलाओं के द्वारा किया जाता है। यहाँ की महिलाएँ इस नृत्य को श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर करती हैं। कब करती हैं? श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर करती हैं, और इसको मोर की तरह किया जाता है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? मयूर नृत्य भी कहा जाता है, ठीक है। और पीछे जब हम लोग मयूर नृत्य के बारे में पढ़े थे, हम लोग क्या पढ़े थे कि एक आदमी रहता है और वह मोर के जैसा वस्त्र धारण करता है, मोर के पंखों को जो है वस्त्र बना होता है उसका, और उसे पहनता है और उसके बाद मयूर मोर की तरह डांस करता है, ठीक है। तो दोनों एक ही चीज़ है, आदमी और औरत दोनों ही करते हैं, ठीक है। तो इसी को हम लोग मयूर नृत्य और राई नृत्य के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, दीप नृत्य कहाँ का नृत्य है? तो दोस्तों दीप नृत्य जो है यह बुंदेलखंड का नृत्य है। कहाँ का? बुंदेलखंड का नृत्य है, ठीक है। बुंदेलखंड के अहिरों द्वारा ढेर सारा, ढेर सारे दीपकों को जलाकर किसी घड़े या कलश या थाली में रखकर जलते दीपकों को सिर पर रखकर दीप नृत्य किया जाता है। कौन सा नृत्य किया जाता है? दीप नृत्य, ठीक है। जो है करते क्या है, तो एक व्यक्ति होता है वह किसी भी कलश में जो है दीपक जला के रख लेता है या फिर थाली में, घड़े में, किसी भी चीज़ पे दीपक जला के अपने सर पर रखता है और उसे सर पर रखकर डांस करता है। इसे क्या कहते हैं? दीप नृत्य, जो कि कहाँ होता है? बुंदेलखंड में। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, कौन सा नृत्य गुजरात के डांडिया के जैसा होता है? तो दोस्तों यह भी क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है। ऐसा कौन सा नृत्य है जो गुजरात, गुजरात के डांडिया के जैसा होता है? पाई डंडा नृत्य, ठीक है। पाई डंडा नृत्य यह गुजरात के डांडिया नृत्य के जैसा ही होता है, जो कि कहाँ पे होता है? स्पेशली बुंदेलखंड के अहिरों द्वारा किया जाता है। कहाँ पे? बुंदेलखंड में, और उनके बुंदेलखंड के अहिरों द्वारा किया जाता है यह नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, श्री कृष्ण तथा गोपियों का रूप धरकर कौन सा नृत्य किया जाता है? ठीक है, तो दोस्तों कार्तिक नृत्य जो होता है यह श्री कृष्ण तथा गोपियों का रूप धरकर कौन सा नृत्य किया जाता है? तो कार्तिक नृत्य किया जाता है, ठीक है। जब बुंदेलखंड में कार्तिक माह में नर्तकों द्वारा श्री कृष्ण तथा गोपियों का रूप धरकर किया जाता है, कहाँ पे? बुंदेलखंड में, और कौन से महीने में? तो कार्तिक के महीने में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा, किस नृत्य में मोर बाजा लेकर कच्ची घोड़ी पर बैठकर नृत्य करते हैं? तो दोस्तों कलाबाज नृत्य, ठीक है, कलाबाज नृत्य अवध क्षेत्र में किया जाता है। कहाँ पे? अवध क्षेत्र में यह नृत्य किया जाता है, कलाबाज नृत्य। और इस नृत्य में नर्तक मोर बाजा लेकर कच्ची घोड़ी पर बैठकर नृत्य करते हैं, ठीक है। इसे क्या कहते हैं? कलाबाज नृत्य। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा, मोर पंख व दीवारी नृत्य कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों मोर पंख व दीवारी नृत्य जो है यह बुंदेलखंड में किया जाता है और चित्रकूट में, दोनों ही जगहों पर किया जाता है। कहाँ कहाँ पे? बुंदेलखंड और चित्रकूट में, ठीक है। तो कौन सा नृत्य? मोर पंख व दीवारी नृत्य। यह ब्रज की लठमार होली के जैसा होता है। कैसा होता है? तो ब्रज में आप लोग सुने होंगे लठमार होली होती है, ठीक है। लठमार होली की तरह ही बुंदेलखंड और चित्रकूट में दीपावली के दिन ढोल नगाड़े की तान पर आकर्षक वेशभूषा के साथ यह मोर पंखधारी लठैत एक दूसरे को ताबड़तोड़ वार करते हैं, ठीक है। वार करते हुए यह मोर पंख व दीवारी नृत्य और खेल का भी प्रदर्शन करते हैं, ठीक है।
इसे क्या कहा जाता है? मोर पंख व दीवारी नृत्य। कहाँ कहाँ पे होता है? बुंदेलखंड, चित्रकूट में, ठीक है। कैसा होता है? लठमार होली के जैसा होता है, ठीक है। कब होता है? दीपावली के अवसर पर होता है, ठीक है। कैसे होता है? ढोल नगाड़े की आवाज़ पर होता है और इसके साथ साथ इनका अपना अलग कॉस्ट्यूम होता है, वेशभूषा, ठीक है। और जो है एक दूसरे पे वार करते हुए लाठी से वार करते हैं, ठीक है। और इसे क्या कहते हैं? मोर पंख व दीवारी नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ठडिया नृत्य कहाँ पर किया जाता है? ठडिया नृत्य जो होता है यह कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों यह सोनभद्र में किया जाता है। सोनभद्र में संतान की कामना जब पूरी होती है, संतान की कामना पूरी होने पर कौन सा नृत्य किया जाता है? तो ठडिया नृत्य किया जाता है, ठीक है। ठडिया नृत्य कराया जाता है और यह नृत्य सरस्वती के चरणों को समर्पित होकर किया जाता है। किसको? देवी सरस्वती के चरणों पर समर्पित होकर किया जाता है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, चौलर नृत्य कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों चौलर नृत्य जो है यह मिर्जापुर और सोनभद्र में किया जाता है। कहाँ पे? मिर्जापुर और सोनभद्र में चौलर नृत्य जो है किया जाता है। कब किया जाता है? तेज बारिश और अच्छी फसल की कामना पूरी हो जाती है तो किया जाता है, ठीक है। कब? जब बहुत तेज बारिश होता है, मतलब इंसान किसान जो रहते हैं वहाँ के, वो चाहते हैं कि यार खूब ज़ोर से बारिश हो जाए, ठीक है, उस टाइम पे बारिश हो जाता है तब यह डांस करते हैं। और या तो फिर बहुत अच्छी फसल हो जाती है उनकी तब यह डांस करते हैं और उस डांस को क्या कहते हैं? चौलर नृत्य, ठीक है, चौलर नृत्य। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ढेढ़िया नृत्य कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों ढेढ़िया नृत्य जो है यह दोआब क्षेत्र में है, ठीक है, दोआब क्षेत्र में किया जाता है, जो कि फतेहपुर जिले में होता है। स्पेशली कहाँ होता है? फतेहपुर जिले में, ठीक है। कहाँ पे? फतेहपुर जिले में। राम के लंका विजय के बाद वापस आने पर स्वागत में किया जाता है इस नृत्य को। कि कौन से नृत्य को? ढेढ़िया नृत्य को, ठीक है। जब राम जी, भगवान राम जीत कर जो है अयोध्या को जीत कर जो है वापस आए थे, ठीक है, तब जो है इस डांस को किया जाता है, ठीक है। लंका को जीत कर ना, लंका को जब भगवान राम जीते थे और वापस आए थे तब जो है इस डांस को किया गया था ढेढ़िया नृत्य, ठीक है। तो आज भी उन्हीं के खुशी में यह नृत्य मनाया जाता है, ढेढ़िया नृत्य को। स्पेशली कहाँ होता है? फतेहपुर जिले में। इसमें सिर पर छिद्र युक्त छिद्र युक्त जो है मिट्टी के बर्तन में दीपक रख कर किया जाता है, ठीक है। किसमें? तो मिट्टी के बर्तन पर जो है दीपक रखते हैं, जिसमें कि बर्तन में छेद रहता है, उसमें से दीपक का उजाला आता है और उसको रख के सर पे डांस करते हैं, उसे क्या कहते हैं? ढेढ़िया नृत्य। और इसके साथ साथ दोस्तों हम लोग इसके पीछे दीप नृत्य के बारे में भी पढ़े हैं, ठीक है, जो कि बुंदेलखंड में अहिरों के द्वारा किया जाता है। उसमें क्या होता था? तो उसमें जो है कलश या थाली या दीपक इस टाइप के जो है बर्तनों में दीप रखकर डांस करते थे, ठीक है।
तो यह भी उसी टाइप से मिलता जुलता है ढेड़िया नृत्य। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ढरकहरी नृत्य कहाँ पर किया जाता है? ठीक है, ढरकहरी नृत्य कहाँ पर किया जाता है? तो दोस्तों ढरकहरी नृत्य जो है यह सोनभद्र में किया जाता है। कहाँ पे? सोनभद्र में किया जाता है। यह सोनभद्र की जनजातियों द्वारा ढरकहरी नृत्य किया जाता है। सोनभद्र में एक जनजाति है ढरकहरी जनजाति, ठीक है, उसके द्वारा जो है यह डांस किया जाता है, ढरकहरी नृत्य, ठीक है। इसके साथ साथ दोस्तों मैं चाहूँगा कि आज का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देख लें, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के सभी नृत्य जो है हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, ये दो लास्ट बचे हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। रासलीला और हथेली कहाँ के नृत्य हैं? तो उत्तर प्रदेश के नृत्य हैं। उत्तर प्रदेश में भी कहाँ के हैं? तो मिर्जापुर के नृत्य हैं, ठीक है। यह दोनों भी मिर्जापुर के नृत्य हैं, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करते रहिए और इसके साथ साथ सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर करते रहिए, ठीक है। और दोस्तों प्लीज़ चैनल को जो है ढेर सारे कमेंट्स और ढेर सारे लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करते रहो। Thank you, thank you so much.